अपने को फोकी पॉइंट्स दिए हुए हैं और वो कहाँ से पास हो रहा है ये देख लीजिएगा कि वो पॉइंट हो रहा है टू कोमा थ्री से पास, यहाँ तक की है, यानी कि ये नहीं कर रहा है जो अपने पास जो इलिप्स जो दिया हुआ है ना वो वहाँ से पास हो रहा है टू कोमा थ्री से, ये बात ध्यान में रखनी है, ठीक है जी। और यहाँ से फोकी पॉइंट अपने को गिवन है और ये आई आई, ठीक है जी। चलिएगा अब आगे चलते हैं। देखिएगा पहले तो ये फॉर्म का पता होना चाहिए भाई कौन सी फॉर्म है, तो गिवन जो है तो यहाँ से देखिएगा सॉल्यूशन में, अब तो देखते ही पता चल जाता होगा कि हाँ भाई कौन सी फॉर्म है। तो यहाँ से देखिएगा कि ये जो फोकी पॉइंट है अपना, फोकी पॉइंट ये क्या है, अंडर रूट टेन कहाँ पे लाइज कर रहा है, लाइज ऑन, लाइज ऑन किसके ऊपर, वाई एक्सिस पे है भाई। Then equation of hyperbola, hyperbola की इक्वेशन तो ये क्या आने वाली है, वाई स्क्वायर अपॉन में ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर अपॉन में b square equal to one, यह इक्वेशन फर्स्ट, ये क्लियर आपको। सेकेंडली अपने को दिया हुआ क्या है कि क्या है कि ये जो इक्वेशन है या फिर हाइपरबोला है, यहाँ से हाइपरबोला कहाँ से पास हो रहा है, हाइपरबोला पासिंग कहाँ से थ्रू हो रहा है, टू कोमा थ्री से, यह है टू कोमा थ्री से। तो ये इसको सेटिस्फाइड करेगा। तो देखिएगा कि यहाँ पे तो आएगा अपना y है, तो यहाँ से देखिएगा कि थ्री का होल स्क्वायर अपॉन में एक का होल स्क्वायर एक्स कितना है, टू का होल स्क्वायर अपॉन में कितना है, बी स्क्वायर, और इक्वल में वन है। आगे इसको जैसे आप सोल्व कराओगे तो आपके लिए बन के तैयार हो जाएगा nine a square a square और यहाँ से आएगा फोर और बी स्क्वायर और ये। यहाँ तक किसी को दर्द तो नहीं हुआ ना? दर्द होगा भी क्या, वैल्यू तो पुट की है भाई, कोई कुछ बड़ा काम थोड़ी ना किया है, बड़ा काम तो हम करते नहीं है, वैसे ही छोटा छोटा काम कर रहे हैं। तो यहाँ से एक कंडीशन और है अपने पास कि यहाँ से देखिएगा कि अपने पास क्या है कि we have a We have foci, foci कितने अपने पास ये, तो देन सी इक्वल टू कितना है, रूट टेन, रूट टेन है अपने पास। तो हमें इसका बीच का रिलेशन हम जानते हैं, तो ये देखिएगा कि सी स्क्वायर इक्वल टू ये होता है बी स्क्वायर। अब यहाँ से जैसे आप सोल्व करोगे क्या आएगा आपके सामने, तो यहाँ से आपके सामने आएगा भाई ten equal to A square plus का बी, ये आया। अब ये अपने पास देखिएगा कि एक इक्वेशन ये है, एक इक्वेशन ये है, अब दो इक्वेशन है, दो अननोन्स है, हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिएगा कि कैसे फाइंड आउट करते हैं, किस में क्या वैल्यू रखें कि जिससे अपना इजी हो काम, वही अपने को यहाँ पे करना है। तो यहाँ से आप करोगे तो देखिएगा किसमें हम क्या वैल्यू रखें कि जिससे कि अपनी वैल्यूज़ क्या हो, इजी बने। तो क्या कर सकते हो आप, करना तो क्या है, या तो किसी में एक सेलेक्ट कर लो आप। तो यहाँ से फोर आ गया, चलिएगा कोई ना। अब क्या करेंगे हम कि इस वाली इक्वेशन में ये जो फोर है अपने पास, इसमें क्या करेंगे हम कि यहाँ से ए स्क्वायर की वैल्यू ले लें या फिर यहाँ से ले, यहीं से ले लेते हैं, चलिएगा। तो यहाँ से करते हैं ए बी, यानी कि A minus A square equal to B. अपने को ए लेना अच्छा लगता है भाई इक्वेशन में, बी इतना अच्छा नहीं है भाई, बी थोड़ा गंदा दिखता है क्योंकि हमने इतना बड़े हो गए, हमेशा ए और एक्स में डील किया है। तो यहाँ से बी स्क्वायर की वैल्यू हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे किसमें, इस वाली इक्वेशन में। Put b equal to ten minus का ए स्क्वायर इन इक्वेशन, कौन सी अपने पास इक्वेशन, इक्वेशन नंबर टू, ठीक है, पुट कर देते हैं। तो पुट करने पे देखिएगा कि क्या वैल्यू पुट कर रहे हैं हम, वो है अपने पास यहाँ पे है नाइन ए स्क्वायर और आगे देखोगे तो फोर, नीचे क्या है बी, बी की जगह हम ये वैल्यू पुट कर रहे हैं, इक्वल टू कितना है वन। ये देख लीजिएगा कि वैल्यू हमने सही पुट की है क्या, कि नाइन ए स्क्वायर और B four, four B square, B की जगह हमने टेन माइनस ए स्क्वायर कर दिया है। अब देखिएगा कि इन दोनों का आप एलसीएम ले लीजिएगा, तो यहाँ से सोल्व करोगे तो एलसीएम, पहले एलसीएम ले लीजिएगा, यहाँ से एलसीएम लीजिएगा, एलसीएम आपके सामने आएगा ए स्क्वायर टेन माइनस का ए स्क्वायर और इक्वल टू क्या आएगा वन। अब जैसे ही नाइन आएगा टेन माइनस का ए स्क्वायर और फोर ए स्क्वायर यहाँ तक। अब देखिए इसको इधर रिवर्स करा दीजिएगा तो यहाँ से आपके सामने क्या आएगा नाइन्टी माइनस ए स्क्वायर और four A square equal to आपके सामने यहाँ पे देखिएगा कि टेन ए स्क्वायर, यानी कि अभी रुकिए, अभी आपको ये ले जाके दिखाना पड़ेगा ना, आप छोटे बच्चे हो ये। अब जैसे आप इसको सोल्व करोगे तो आपके सामने देखिएगा कि क्या क्या परेशानियां आ सकती है, ये बड़ा रोल होने वाला है यहाँ पे। तो ये आएगा नाइन्टी, ये आएगा थर्टी और ये यहाँ पे देखिएगा कि कितना आएगा ए स्क्वायर टेन, ठीक है जी, ए स्क्वायर टेन आ गया और यहाँ पे आएगा माइनस ए की पावर फोर, यहाँ पे आ गया ए की पावर फोर। अब देखिएगा कि इसको भी उधर लेके जाइए, इसको भी उधर लेके जाएंगे तो आपके सामने आएगा क्या a a to the power four और उधर लेके जाएंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी थ्री का होल स्क्वायर प्लस का नाइन्टी इक्वल टू जीरो। इक्वेशन के क्या करेंगे, रूट्स को फाइंड आउट करेंगे तो इसके पेयर बनाएंगे। देखिए पेयर हमें पता है वो है अपने पास एटीन ए स्क्वायर माइनस का फाइव ए स्क्वायर प्लस का नाइन्टी इक्वल टू जीरो। अब जैसे ही यहाँ पे क्या करोगे आप ए स्क्वायर कॉमन लोगे तो ए स्क्वायर और यहाँ से आएगा ये। अब सेकंड में फाइव लोगे तो कॉमन यहाँ से आएगा ए स्क्वायर और एटीन इक्वल टू जीरो। अब देखिएगा कि ए स्क्वायर के आपके सामने वैल्यू आएगी, एक तो क्या आएगी एटीन आएगी, यहाँ तक क्लियर है, और एक आएगी आपके सामने a square equal to five. ये दो वैल्यूज आई। अब इनमें से एक वैल्यू सेलेक्ट करनी पड़ेगी अपने को, वो डिस्कार्ड होगी कैसे, वो होगी डिस्कार्ड अपनी देखिए गिवन कंडीशन जो सी की कंडीशन है ना वहाँ से। देखिएगा कि यदि ए स्क्वायर की वैल्यू आप एटीन यहाँ पे रखोगे तो प्लस का एटीन रखते क्या ये पॉसिबल है क्या, क्योंकि माइनस का एट आ जाएगा बी और इस तो कभी पॉसिबल ही नहीं है, बी स्क्वायर तो कभी नेगेटिव, तो इसलिए तो यहाँ से देखिएगा कि देखिएगा कि यहाँ से अपने पास ए की वैल्यू पॉसिबल है, वो है क्या, देखिएगा कि ये वाली जो ए स्क्वायर इक्वल टू क्या है एटीन स्क्वायर है, which is which is not possible because अपने पास जो एक संबंधी था उसको याद करो कि C square equal to A square plus का बी स्क्वायर। अब यहाँ पे था टेन, ठीक है, और यहाँ पे अपने पास देखिएगा कि क्या था कि यहाँ से ये टेन था और ये क्या था बी। अब आपको पता था क्या बी कितना है आपका, आपको पता ना ए स्क्वायर इक्वल टू क्या था बी स्क्वायर। अब जैसे आप ए स्क्वायर की वैल्यू देखिएगा कि यहाँ पे क्या रखोगे, सपोज यहाँ पे बी तो हमें फाइंड आउट करना है ना, तो यहाँ पे जैसे आप 18 रखोगे तो आपके सामने क्या आएगा बी स्क्वायर। अब जैसे आप इसको पुट करोगे तो यहाँ पे माइनस का क्या बचेगा eight equal to B square, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, तो ख़त्म एक केस, तो इसका मतलब इसका खेल ख़त्म। अब यहाँ पे देखिएगा कि A square for A square equal to five, अब इसके लिए फाइट करते हैं हम, है ना, डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाली। तो इसके लिए क्या करेंगे, हमें पता है कि देखिएगा ten minus A square equal to B square. अब बी की वैल्यू देखिएगा कि ए माइनस का five equal to B square. अब यहाँ से देखिएगा कि बी की वैल्यू कितनी आएगी फाइव। अब जैसे ये फाइव आई, ये आई, अब अपने पास देखिएगा कि ए स्क्वायर की भी वैल्यू है और किसकी बी स्क्वायर की भी वैल्यू है। तो यहाँ से क्या है, we have we have a square equal to five and b square equal to five, then equation of hyperbola, hyperbola. अब हाइपरबोला अपने पास क्या था कि किसके ऊपर था, कौन सी फॉर्म थी, वाई स्क्वायर की फॉर्म थी भाई, क्या थी, वाई स्क्वायर अपॉन में ए, ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी है अपने पास फाइव है, और यहाँ से देखिएगा कि एक्स स्क्वायर अपॉन में फाइव है इक्वल टू वन, और जनरल जो इक्वेशन आई है वो क्या आई है, x square equal to five. Five यहाँ पे सुसाइड करता करता बच गया तो इधर लेके आ गए इसको, सुसाइड नहीं करना चाह रहा था, ये इसका क्या है आंसर है ये।